नमस्कार, अगर आप मशरूम के शौकीन हैं और अगर आप मशरूम की खेती करना चाहते हैं तो आपके लिए यह एक महत्वपूर्ण वीडियो है। इसमें हम लोग जानेंगे कुछ बेशकीमती मशरूम के बारे में तथा कुछ दुर्लभ प्रजातियों के बारे में जिसकी खेती करके आप बहुत अच्छी आमदनी कर सकते हैं। इसमें हम लोग इसके रख रखाव के तरीके, सावधानियां भी जानेंगे, क्योंकि आपका मशरूम देखने में अच्छा होगा, चमकदार होगा, सफ़ेद होगा या जो भी वैरायटी है उसके अनुसार उसका कलर अच्छा और ताज़ा दिखेगा तभी बिकेगा। वैसे बाजार में लोग केमिकल का यूज करते हैं जिससे मशरूम ताज़ा व अगर मिल्की मशरूम या बटन मशरूम है तो ज़्यादा सफ़ेद दिखता है, लेकिन हम लोग इसमें नेचुरल विधि को जानेंगे, नेचुरल तरीके को जानेंगे जिससे कि आपका मशरूम देखने में अच्छा दिखे। इस वीडियो में हम लोग मशरूम का राजा जिसे कहा जाता है chaga mushroom और रानी कहा जाता है reishi mushroom को, उसके उगाने के तरीके भी जानेंगे, इसके बाजार भाव भी जानेंगे, इसके उपयोग से होने वाले सेहत के फायदे के बारे में जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो जानेंगे। और अगर आप इसका व्यापार करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इसके फीचर्स, इसके गुणों के बारे में आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि लोग इस प्रोडक्ट के प्रति तभी आकर्षित होंगे जब आप लोगों को इसके खासियत, इसके गुणों के बारे में बताएंगे। तो आइए इसी के साथ साथ हम लोग जान लेते हैं एक और शानदार लाजवाब मशरूम के बारे में जिसके नियमित उपयोग से लोग हमेशा जवान बने रहते हैं, ऐसा प्रचलन है। और उनका जो त्वचा होता है उसमें निखार बना रहता है। और व्यापार से दृष्टि से तो यह सर्वोत्तम मशरूम है, क्योंकि इसको पाने के लिए लोग विदेशों से भी अगर उनको पता चल जाए कि ये आपके पास है तो आपके घर ढूंढते हुए इसे लेने के लिए चले आएंगे। इसका नाम है white truffle mushroom. यह इटली के सेन मिनियाटो के टस्कन शहर में पाया जाता है और दुनिया भर में इसकी तिरसठ प्रजातियां मौजूद है। इसकी हम कीमत की बात करें तो अभी तक कम से कम यह तीन लाख रुपए प्रति किलो में बिका है। असल में इसे ढूंढना काफी मुश्किल होता है क्योंकि यह जमीन के नीचे उगता है। कुछ पेड़ हैं, ओक के पेड़ हैं, पाइन हैं, अखरोट हैं और चिनार हैं। इन्हीं पेड़ों की जड़ों में यह नीचे छह सात इंच अपने आप उगता है जमीन के नीचे। इसे खुद से नहीं उगाया जा सकता और लोग इसको ढूंढने के लिए कुत्तों का सहारा लेते हैं। हर जगह खोदेंगे वहाँ खाली होगा, मिलेगा नहीं, तो कुत्तों का सहारा लेते हैं। कुत्ता को इसके गंध के बारे में पता होता है तो लोग कुत्तों के साथ इन सभी वृक्षों के पास जाते हैं और कुत्ता को पहले से ट्रेंड किया गया रहता है। जब कुत्ता पेड़ की जड़ों को सूंघ कर रुक जाए और आपकी तरफ देखकर पूंछ हिलाने लगे तो आपको समझ जाना है कि इस पेड़ की जड़ में इस मशरूम को आपको पाने का मौका मिल चुका है। बस इतना है कि एक जगह से यह आपको डेढ़ सौ ग्राम, दो सौ ग्राम, इससे ज़्यादा नहीं निकल पाएगा, निकलता ही नहीं है और इसीलिए यह इतना महंगा भी है। वैसे सेहत की दृष्टि से यह चमत्कारी गुणों का खजाना है। और इसकी उत्पाद की बात करें तो करीब छह सौ क्विंटल हुआ था यह पूरे इटली में लास्ट ईयर, और पिछले साल दुनिया का सबसे बड़ा व्हाइट ट्रफल भी मिला था, जिसका वजन एक पॉइंट नौ किलो था। इसका नामकरण भी हुआ था, बिग बॉय इसका नाम रखा गया था, क्योंकि इसका आकार जो था वो इंसान के सिर के बराबर था। इसकी बोली भी लगी थी और चालीस लाख रुपए में एक ताइवानी शख्स ने इसे खरीदा था और इसे ले जाने के लिए हवाई जहाज में इसकी सुरक्षा के लिए गार्ड भी सवार था। एक और नीलामी हुई थी नवंबर दो हज़ार बाईस में, सात सौ पचास ग्राम का मशरूम पंद्रह लाख रुपए में हांगकांग के बिजनेसमैन ने खरीदा था। अब आइए इसके हम जो खासियत की बात कर रहे थे, तो यह मशरूम जो है वो एंटीऑक्सीडेंट का एक बहुत बड़ा स्रोत है। यह कैंसर सेल को मारने में भी मदद करता है और इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं जो आपको कई बीमारियों से बचाता है। और भी देखा जाए तो इसमें कार्ब्स, प्रोटीन, फाइबर इन सब की उच्च मात्रा होने के साथ साथ सेचुरेटेड और unsaturated fatty acid, vitamin C, phosphorus, sodium, calcium, manganese और आयरन जैसे बहुत से सूक्ष्म पोषक तत्व इसमें पाए जाते हैं। इसलिए यदि आप अपनी डाइट में ट्रफल मशरूम को शामिल करते हैं तो आप स्वस्थ और रोग मुक्त जीवन जी सकते हैं। अब आइए बात करते हैं मशरूम के राजा chaga mushroom के बारे में। जनरली यह मशरूम ठंडी जलवायु में जो बर्च का पेड़ होता है उसी पेड़ों पे पाया जाता है। बर्च का पेड़ यानी भोजपत्र वृक्ष। इस पेड़ का वैज्ञानिक नाम है बेटुला यूटिलिस। दरअसल भोजपत्र वृक्ष के छाल का नाम है। यह पेड़ ठंडे वातावरण में ही उगता है। हिमालय में यह देखने को बहुत मिलता है और हमारे कश्मीर में भी है। भोजपत्र का इस्तेमाल कश्मीर में पार्सल लपेटने में और हुक्कों के लचीले पाइप बनाने में भी किया जाता है। और पुराने जमाने में लोग कागज की तरह इसका उपयोग करते थे, इसी पे लिखने का काम करते थे। और देखा जाए तो आज भी भोजपत्रों पे कई यंत्र लिखे जाते हैं। तो हम बात कर रहे हैं chaga mushroom की, जिसकी खेती अगर आप करना चाहते हैं तो आपको इसी बर्च के पेड़ों में इसका बीज लगाना होगा मैनुअली। इसके बीज को जो इसका स्पॉन है इसको माइसेलियम भी कहा जाता है, तो आपको इसमें माइसेलियम का टीका लगाना होगा इन पेड़ों में। और माइसेलियम की बात हम करें तो यह मुख्य रूप से चीटिन, सेलुलोज, प्रोटीन इत्यादि जैसे प्राकृतिक पॉलीमर से बना होता है और इसको प्रयोगशाला में भी विकसित किया जाता है। यह बाजार में उपलब्ध है, आप चाहें तो हमसे भी इसको ले सकते हैं। तो पेड़ के तना में छेद करके उसमें माइसेलियम भर देना है, बस हो गया। अब इसे भूल जाना है, क्योंकि यह जितना पुराना होता है उतना अच्छा कीमत इसका मिलता है। अगर वहाँ पे उस पेड़ में जहाँ आपने इस माइसेलियम को लगाया है वहाँ अगर मॉइस्चर की कमी लगे तो आप इस पे स्प्रे, हल्का पानी का स्प्रे कर सकते हैं। आपको वॉच करते रहना है। अब बात करें इसकी कीमत की तो यूरोपीय बाजार में अभी इसकी जो कम से कम कीमत है वो सत्तर डॉलर प्रति पाउंड है। और हेल्थ बेनिफिट की बात करें तो इसमें भी भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होता है। ऐसे कंपाउंड भी होते हैं जो एल डी एल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में सहायक होते हैं, यानी यह हार्ट के लिए बहुत अच्छा है। यह कैंसर के इलाज में भी प्रयोग किया जाता है और यह इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है, ब्लड प्रेशर को भी रिड्यूस करता है, अतः हाई ब्लड प्रेशर वाले के लिए यह बहुत अच्छा है।
बस इसमें इतना ध्यान रखना है कि किडनी स्टोन या गुर्दा के मरीजों को इसका लिमिट में सेवन करना चाहिए, क्योंकि यह हाई ऑक्सलेट फूड होता है। वैसे भोजन को अच्छे से पका देने या उबाल देने से ऑक्सलेट की मात्रा जो है वो कम हो जाती है, तो ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। और ये भी देखा जाए जो हम लोग फूड लेते हैं, पालक, सोया, बादाम, चुकंदर, ये सभी तो हाई ऑक्सलेट फूड होता है। chaga mushroom का एक और बड़ा फायदा यह है कि यह एंटी एजिंग है, यानी यह आपके बढ़ते उम्र की प्रक्रिया को धीमा करता है। मतलब बुढ़ापे तक आपकी त्वचा जवान बनी रहती है, आप अंदर से भी अच्छा महसूस करते हैं, बुढ़ापे वाली कमजोरी आपको फीलिंग नहीं होती है अगर आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करते हैं तो। और विशेष आप जो भी जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट कर बताएं, जल्द ही हम आपको अपने टीम के साथ चलेंगे बर्च के पेड़ों के पास और देंगे आपको पूरी जानकारी। और हाँ, मशरूम की रानी reishi mushrooms की चर्चा अभी बाकी है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में इससे भी अच्छी और रोचक जानकारी के साथ। धन्यवाद।